नमस्कार, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को HDMI 2.1 और HDMI 2.0 के बारे में सब कुछ बताने वाला हूं, वो भी बिल्कुल आसान शब्दों में। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि HDMI होता क्या है। HDMI का फुल फॉर्म होता है हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया Interface. इसका काम होता है एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक डिजिटल सिग्नल्स को पहुंचाने का। वो डिवाइस हो सकती है हमारा TV, set top box, DVD player, laptop, computer इत्यादि। और डिजिटल सिग्नल कौन से होंगे? वो डिजिटल सिग्नल होंगे ऑडियो और वीडियो के, साथ ही और भी डेटा सिग्नल सपोर्ट होते हैं जिनसे कि डिवाइसेस को कंट्रोल किया जा सकता है। अब बात करते हैं HDMI 2.0 और HDMI 2.1 की। तो भैया अब ये जो नंबर है ना 2.0, 2.1, ये बेसिकली अपग्रेड्स हैं। जैसे कि हम जनरली बात करते हैं ना कि एंड्रॉइड 13 है मेरे पास, एंड्रॉइड 14 कब आएगा, तो बेसिकली अपग्रेड कब आएगा। वैसे ही HDMI के भी काफी अपग्रेड्स आए हैं और फिलहाल टेक्नोलॉजी जो है वो पहुंच चुकी है HDMI 2.1 पे। तो अब जैसा कि नंबर्स को देख के ही पता चल जाता है कि एक HDMI 2.0 है तो दूसरा HDMI 2.1, तो ऑब्वियसली HDMI 2.1 बेटर होगा। अब सवाल आता है कि कितना बेटर, हमें उसकी जरूरत है भी या नहीं है। तो जो लोग सिर्फ फिल्म और वेब सीरीज को देखने के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए HDMI 2.0 काफी है, उन्हें HDMI 2.1 पे जाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं ये मैं आप लोगों को बता देता हूं। HDMI 2.1 में एक इंपॉर्टेंट चीज है और वो चीज है 8K और 10K का सपोर्ट, यानी कि वीडियो रिजोल्यूशन 8K और 10K का सपोर्ट। 10K की बात करना फिलहाल तो बिल्कुल ही बेकार है, क्योंकि 10K को आने में अभी कई साल बाकी हैं। तो अब बचता है 8K। तो 8K को सपोर्ट करने वाली डिवाइसेस भी अभी फिलहाल बहुत कम हैं और जो हैं भी वो इतनी ज्यादा महंगी हैं कि पूछिए ही मत। अभी फिलहाल 8K कंटेंट भी हाई क्वालिटी में अवेलेबल नहीं है, जिसको देखने के लिए हमें जरूरत हो HDMI 2.1 की। और यदि अगर हम फिलहाल सिर्फ स्ट्रीमिंग ऐप्स को देखते हैं, जैसे कि हो गई नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम, डिज्नी हॉटस्टार या इस तरह की कोई भी ऐप्स, तो वहां आपको HDMI 2.1 की कोई जरूरत नहीं है। वो सब हमें HDMI 2.0 में परफेक्टली देखने और सुनने को मिल जाएगा। अब यदि बात करूं ऑडियो की, तो ऑडियो में HDMI eARC best होता है, जो कि हमें देखने को मिल जाता है HDMI 2.0 में। तो वहां भी हमें HDMI 2.1 की जरूरत बिल्कुल नहीं है। तो अब हमारे दिमाग में एक सवाल पैदा होगा कि भैया जब सब कुछ HDMI 2.0 पे हमें इजीली अवेलेबल है तो HDMI 2.1 बना ही क्यों है? तब वहां आ जाती है gaming. जी हां, सही सुना आपने, gaming. <laughs> तो gaming वो भी कहां से, एकदम हाई एंड पीसीज जो होते हैं ना, जहां पर कि बहुत ग्राफिक कार्ड्स कुछ ऐसे अवेलेबल हैं, अभी भी बहुत ज्यादा नहीं है, जो कि 8K gaming को सपोर्ट करते हो, या फिर PS5 Xbox latest series वाला जो कि सपोर्ट करते हैं 8K को। और क्या 8K games अवेलेबल हैं मार्केट में? और यदि अगर अवेलेबल हैं भी तो उनको खेलने के लिए, उनको देखने के लिए हमको 8K monitor या फिर 8K टेलीविजन भी खरीदना पड़ेगा। और वो सब कब? जब हमारी जेब में लाखों रुपए हों और हम एक हैवी गेमर हों तब। आज की तारीख में HDMI 2.1 का सही उपयोग हर कोई नहीं कर पाएगा। अभी कुछ साल बाकी हैं जहां हम HDMI 2.1 का सही तरह से उपयोग सही बजट में कर पाएंगे। तो अब बात करते हैं HDMI cable की। तो ultra high speed HDMI cable यानी कि HDMI 2.1 cable एक हैवी डेटा सपोर्ट के लिए डिजाइन की गई है, तो उसके अंदर का कॉपर केबल हैवी गेज का बना होगा। अब अगर हमें लंबा केबल लेना है तो वो केबल जितना लंबा होगा उतना ही मोटा होता जाएगा और साथ ही बजट में भी हैवी होता जाएगा। अब यदि फ्यूचर सेफ रहना है आपको और छोटी लेंथ का केबल लेना है अराउंड 3 टू 9 फीट, तो तब आप HDMI 2.1 cable ले सकते हो। बट ध्यान रहे HDMI 2.1 cable pure copper का हो, उनकी पिंस पे गोल्ड प्लेटिंग की गई हो, तभी वो एक बेटर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कहलाएगा। अब मैंने क्यों कहा कि 3 फीट टू 9 फीट, उसकी दो खास वजह हैं। पहली वजह, जितनी लंबी केबल उतनी ही ज्यादा महंगी, और जितनी ज्यादा लंबी केबल होती जाएगी उतने ही चांसेस बढ़ते जाएंगे कि हमारा डेटा सिग्नल ड्रॉप हो जाए। अब यदि बात करें HDMI 2.0 cable की, तो वहां पर भी हमें यही बात ध्यान रखनी होगी कि प्योर कॉपर की केबल हो और गोल्ड प्लेटिंग के साथ उसकी पिंस आती हो। HDMI 2.0 cable की लेंथ काफी लंबी हो सकती है, जैसे कि मान लीजिए 15 फीट, क्योंकि वहां पर कॉपर केबल की मोटाई जो है वो 15 फीट तक आसानी से मेंटेन की जा सकती है। तो मेरे हिसाब से फिलहाल आज की तारीख में HDMI 2.0 विनर कहलाएगा। अब यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो नीचे लगे लाइक के बटन को जरूर दबा दीजिएगा, और यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो वो भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिलहाल मैं आप लोग से आज्ञा लेना चाहता हूं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।